तो कुछ लोग जिनके अपनी वजूद और पहचान नहीं होती है, वो किसी भी व्यक्ति पर केस करके चर्चा में आना चाहते हैं।
में बानी हमनी के वकील साहब तुकबंदी में हंसनी दूध के दूध पानी के पानी हो जाई।
दूध का दूध और पानी का पानी होगा, इसीलिए मैंने कहा कि अब जो कुछ होगा तूफानी होगा। कि कोई भी आदमी जब उभरते हुए सितारा है और स्ट्रगलिंग है, यंग है, अपने बदौलत यहाँ पर भोजपुरी दुनिया में स्थापित होना होता है। कोई भी कलाकार हो या कोई, कोई भी कलाकार हो या कोई भी व्यक्ति हो, हर आदमी को अपने क्षेत्र में संघर्ष होता है और जब आप आगे बढ़ते हैं तो एक सौ शत्रु भी तैयार होता है।
थोड़ा तेज बोलिए।
हाड़ में दर्द, चुस्ता में दर्द, गड़गड़ा में दर्द, कहीं ना कहीं दर्द होता, कुछ पीड़ा बा तब पहुंचल बा।
नमस्कार प्रणाम, मैं आपका भाई छोटू तबाही और आप देख रहे हैं tabahi news bhojpuri। जी हाँ, अभी हम मौजूद हैं भोजपुरी गायक tufani lal yadav जी के पास और अभी हाई कोर्ट के वरीय वकील शिवनंदन भारती जी हैं जो कि अच्छे अच्छों को सलाखे के पीछे कर दिए हैं और काफ़ी इनका नाम भी है। अब आइए इनसे कुछ जानने के लिए मैं आया हूं tufani lal yadav जी और शिवनंदन सर से कि क्या है मामला, जो कि मामला कोर्ट में ही पहुंच चुके हैं। सर बहुत बहुत आपका स्वागत।
Tabahi News के सब श्रोता सुनवैया के गोड़ लगाते प्रणाम कर।
अभी क्या है मामला सर, कि किस मामले में सर यहाँ पर आप कोर्ट में पहुंचे हुए हैं सर के पास?
कोनो विशेष मामला नहीं है, मतलब कि अपन कुछ अंदरूनी बात बा, राय सलाह रहला, कुछ सलाह लेवे करला, कुछ मनसौदा रहला।
कहीं ना कहीं tanyajha पर एफआईआर करने की तैयारी चल रही है क्या आपकी?
जब खुलासा होई तो बतावल जाई, खुलासा होई तो सब मीडिया भाई के बोलल जाई।
जी।
हाँ।
तो आखिर अभी मतलब कि जो सिलसिले हैं, मतलब कि क्या आपके साथ क्या परेशानी हो रहा है कि आप यहाँ पहुँचे हुए हैं?
अब अभी कहल नहीं चाहत, खुली तो रउरा खुदे हम बताई, समय आवे दी, समय आई तो खोलल जाई।
कुछ भी सर मतलब क्या आप बताने से इनकार कर रहे हैं, मतलब कि कुछ ना कुछ दर्शक को आप, आपको देखना चाहते हैं कि क्या आपके साथ है क्या नहीं है, दिक्कत क्या हो रही है आपके साथ, ताकि बताते तो काफ़ी अच्छा रहता।
हमार श्रोता बंधु जानते जा कि हमार भाई है बाघ के जिगरा के हो, कौनो संकट आई ओकरा के झेले के क्षमता एकरा में बा। आ ना जब झेले के क्षमता होला तो भाई हमरा खातिर एकदम मतलब कि पैर पर जौन खड़ा होकल कहाला नु, एक पैर पर खड़ा रही तो एक पैर पर हमरा खातिर खड़ा रही जा, दिने में ना दिने राती में कबहू। तो हमरा कुछ के चिंता रहेला, हम अकेले जम के लड़ी ना पीछे हटे वाला हनी। आ जब ऐसा हमारा पर दिक्कत आवेला तो यहाँ सब एकदम जोर शोर से साथ दे के हरदम साथ दे लेबे जा। ऐसे हमारा जब भाई ऐसन ऐसन कुल भाइयन के साथ बा हमरा तो Tanya ऐसन सन्या के फिर बा।
तो हालांकि tufani lal yadav जी पर कुछ दिन पहले tanyajha भी एफआईआर करने गई थी। अब अंदाज़ा कुछ भी हो सकता है, अब क्या कर रहे हैं क्योंकि विशेष जानकारी हमें नहीं है। अब जब तक इन लोग के मुंह से खुलासा अगर नहीं किया जाए तो शायद बताना जल्दीबाजी होगी। अ, सर आप ये बताइए कि कुछ मतलब कि लीगल प्रोसेस जैसे सर के पास पहुंचे हुए हैं, अ, मतलब कि क्यों इनके पास पहुंचे हुए हैं?
अरे केहू काहे खातिर मतलब कि केहू वकील साहब भिर जाई त काहे खातिर जाई, डॉक्टर साहब भिर जाई त कहीं ना कहीं हाड़ में दर्द, चुस्ता में दर्द, गड़गड़ा में दर्द, <laughs> कहीं ना कहीं दर्द होता, कुछ पीड़ा बा तब पहुंचल बा। आ कोनो करकराहट ज्यादा आ गइल बा, कलक उपुताइल बा, त आई वकील साहब भिर के हे क्राक्सिन नु हो गइल बिया, ते क्राक्सिन देवी के कुछ निवारण बाकी रउरो अंगुरी लगाई ना बढ़िया से निकलवाइए लेम।
तो सर, अ, मतलब, अ, कुछ बोलिए क्योंकि अब दर्शक आपको देख रही है, जानना चाहती है।
जौन भैया बनी शिवनंदन भारती जी, तो कुछ हमार गीत गौना भी बा, आपन भी चैनल बा आ डिजिटल भी बा, तो अपन बोस्ट डिजिटल नेटवर्क ह, तो ओकर एक लेके राय सलाह रहल ह, ओकरे कुछ कानूनी प्रक्रिया होला, तो वही राय मस, मशवरा खातिर मतलब आइल नहीं जा कि एकरा कैसे कैसे का का कइल जाई। मेन बात इहे रहला। हंसी मजाक तने हुआ और तनी घींची दीना तनी ओकरा के लेवे में नीक लागेला, मने कुछ हंसी मजाक में ठीक लागेली, सुंदर सुबह के पाई, तो ऐसे दू बात कह देनी जा।
तो चलिए, अ, थोड़ा मैं जानने का प्रयास करूंगा, जो कि अभी हमारे पास मौ-, मौजूद हैं वरीय वकील शिवनंदन भारती जी। अब इनसे कुछ जानने का प्रयास करता हूं कि आखिर tufani lal yadav जी का कोर्ट का दरवाज़ा क्यों खटखटाना पड़ा। अ, सर बहुत बहुत आपका स्वागत।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
अ, अभी tufani lal yadav जी आपके पास सर मौजूद है, मतलब कि किस प्रक्रिया में और क्या मामला है कि क्यों?
दो तीन बातें समझना की ज़रूरत है कि कोई भी आदमी जब उभरते हुए सितारा है और स्ट्रगलिंग है, यंग है, अपने बदौलत यहाँ पर भोजपुरी दुनिया में स्थापित होना होता है। कोई भी कलाकार हो या कोई, कोई भी कलाकार हो या कोई भी व्यक्ति हो, हर आदमी को अपने क्षेत्र में संघर्ष होता है और जब आप आगे बढ़ते हैं तो एक सौ शत्रु भी तैयार होता है।
थोड़ा तेज बोलिए।
ऐसे परिस्थिति में इन बहुत लोगों को आ, म-, का अपनी कंपनी होती है, उसमें लीगल एडवाइज़र की ज़रूरत है। उन्होंने कानूनी रूप से सलाह मशवरा के लिए आए हैं किसी बिंदु पर, राय मशवरा करके हमने कहा इनको। और आप जानते हैं कि अभी के डेट में जो है सो कोई भी आदमी का भोजपुरी में नाम है तो इनकी भी पहचान के लिए मोहताज नहीं है और इनकी इसी पहचान और कम समय में यदि ये उभर रहे हैं तो बहुत लोगों को हो रहा है मला-, मलाल। लेकिन भाई कितना भी आप कर लीजिए मलाल, इनका भी नाम है तो म-, तूफानी लाल, तो इनके आप घटना को आप रोक नहीं सकते हैं। आप कितना भी मलाल कर लीजिए, तूफानी लाल को कोई ना रोक सका है ना रोकेगा। इनकी सूझबूझ और समझदारी है और कुछ स्ट्रेटजिकली बातें होती है जो ऑन कैमरा नहीं बताना चाहिए, क्योंकि ये निजी मामला होता है। डॉक्टर, वकील, इनके पास लोग एक से एक अपना इंटरनल बात को शेयर करते हैं। तो ऑन कैमरा मुझे पता होता है कि आप भी आ रहे हैं तो हम लोग तो इन, इनको बताते नहीं, पता नहीं आपके खुफिया कितना तेज़ है कि ये आए और आपको पता चल गया। तो आप भी अपना कर्तव्य किए कि भाई मीडिया में भी सजगता है कि सबसे पहले आप पहुँचे। और ये हम लोगों के बच बहुत सारे लोग आते हैं यहाँ पर, तो उन चीज़ों के बारे में हम क्या बताएं, चूँकि इनकी सहमति थी तो आपने उनका इंटरव्यू भी लिया। बजाबते ये इनका कुछ निजी इंटरनल मामला था जिस पर हम लोगों ने राय मशवरा किया, इनको जो कानूनी सलाह था हमने दिया, बस यही बात है।
अ, मतलब सिर्फ कानूनी सलाह, लेकिन सर अ, मतलब कानूनी सलाह आप दे रहे हैं, लेकिन कुछ कागजी कार्रवाई भी आप करते हुए नजर आ रहे थे। मतलब कि tufani Lal Yadav जी पर कुछ दिन पहले।
ये देखिए, अब हमारे पास जब हमारे क्लाइंट आएंगे या कोई भी, तो उनको कैसे सुरक्षा प्रदान की जाए या इनके दुश्मन को कैसे पस्त किया जाए या इन ये कभी मुसीबत में ना फंसे। हम लोग का वकील का जो ड्रेस होता है ना, वो काला होता है। वो इसलिए होता है कि शनि का ग्रह का प्रभाव इनके ऊपर ना पड़े, उस ग्रह को हम लोग काटते हैं। तो भाई जब इनके ऊपर कोई आफत आसमानी कभी नहीं आए, तो इसीलिए हम लोगों ने अपना प्रिकॉशनरी जो हो सकता है ऊपर हमने राय मशवरा किया कि क्या क्या कैसे क्या इनको तरकीब करना चाहिए, क्या इनका अपने व्यवहार और कंडक्ट में किस चीज़ को अपनाना चाहिए, तो वहाँ पर हमने एक राय मशवरा इनको दिया। बस यही बात है और कोई विशेष बात नहीं है अभी फ़िलहाल।
सर एक सवाल और आपसे रहेंगे कि tufani Lal Yadav जी पर एफआईआर किया गया है, जो कि भोजपुरी सिंगर tanyajha है, तो क्या tufani Lal Yadav भी केस करने को मतलब अ, केस कर सकते हैं?
देखिए, केस करने के लिए तो प्रधानमंत्री जी पर, नरेंद्र मोदी जी पर भी केस हुई, आप लोग को मालूम होना चाहिए। और अभी शिक्षा मंत्री पर भी बहुत लोगों ने केस किया, बिहार के शिक्षा मंत्री पर। तो कुछ लोग जिनके अपनी वजूद और पहचान नहीं होती है, वो किसी भी व्यक्ति पर केस करके चर्चा में आना चाहते हैं। तो केस करने से आप किसी को नहीं रोक सकते हैं। केस में कुछ हो नहीं, इसका प्रोटेक्शन हम लोग करते हैं। फिर उनका भी जवाब है, केस का जवाब केस से, गाना का जवाब गाना से, टैलेंट का जवाब टैलेंट से देना चाहिए लोगों को। तो द्वार तो खुले ही रहते हैं, इसीलिए यदि आप कोशिश ये रहनी चाहिए कि बिना विवाद के मामला पर नहीं आना चाहिए, लोगों को केस मुकदमा झूठा नहीं करना चाहिए। नहीं तो आप झूठा केस karenge तो आप पर भी सौ गो लोग करने वाला तैयार हो जाएगा, तो ये परंपरा गलत होगी। और भोजपुरी जो लोगों की पहचान दे रही है उसमें अश्लीलता को दूर करना चाहिए और उसको जो है कब जितना माने संभव हो अवॉइड करना चाहिए, गाली गलौज इत्यादि जिस हिसाब से अश्लीलता बढ़ रही है उस पर परहेज करना चाहिए, ये मेरा सजेशन है।
अ, सर कहने का मतलब ये हुआ कि अगर tufani Lal Yadav जी अगर tanyajha पर केस करते हैं, सेम काउंटर केस, क्योंकि उन्होंने बोला कि मैं केस कर दिया, तो केस जो भी किया सोशल मीडिया पर जो भी होगा, लेकिन वो भी tufani Lal Yadav जी को अगर गाली दिए हैं तो उन पर क्या केस बनता है और क्या उसकी सजाएं हो सकती है?
देखिए, उस बिंदु पर काल्पनिक प्रश्न का आंसर देना अभी वर्तमान में उचित नहीं है। जब वो क्या क्राइम करता है, किस तरीके का उसका है, पहले हाइपोथेटिकल बात होती नहीं है। जिस हिसाब से वो आएंगे उस हिसाब से हम लोग karenge। पहले डिस्क्लोज कर देना ये स्ट्रेटजी गलत है। अपने क्लाइंट की यदि आप चाहते कि सचमुच उसका भलाई हो तो आप अपनी राज को राज ही रखिए, तभी आप कोर्ट के अंदर जीतेंगे। पहले सारे चीज़ों को डिस्क्लोज करना उचित नहीं होता है।
मतलब कानून सबके लिए बराबर।
बिल्कुल, कानून सभी के लिए बराबर है। और आप जिस हिसाब से आए दिन देख रहे हैं, कहाँ से शुरुआत, कौन इस विवाद का जननी है, ये सब चीज़ का भी देखा जाएगा कोर्ट में। सारे चीज़ जब चिट्ठी खुलने लगेगी तो परत दर परत बहुत चीज़ की खुलने लगेगी। इसीलिए अभी उस चीज़ का वक्त का इंतज़ार कीजिए। देखिए न्यायालय में यदि मामला आएगा तो फिर दूध का दूध और पानी का पानी होगा।
आ,
दूध का दूध और पानी का पानी होगा। इसीलिए मैंने कहा कि अब जो कुछ होगा tufani होगा।
तो चलिए, अ, ये था, ये थे शिवनंदन भारती जी और बिल्कुल tufani लाल यादव जी के लिए फिट नजर आ रहे हैं और अभी एक्शन।
और तुकबंदी में बानी हमनी के वकील साहब तुकबंदी में हंसनी दूध के दूध पानी के पानी हो जाई। हम ज्यादा कोर्ट कचहरी में विशेष या ना बोलब।
चलिए फिलहाल इतना ही। कैमरामैन राहुल के साथ मैं आपका भाई छोटू तबाही और आप देख रहे थे tabahi news bhojpuri।